हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? तो एक बार फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे चैनल क्रिकेट विद देवलोक में। तो ASIA CUP के लिए हम कंप्लीट स्ट्रेटेजी dream11 के लिए साथियों देख रहे हैं और जैसा कि आपको मालूम है कि आज जो है श्रीलंका और अफगानिस्तान के बीच एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच खेला जाने वाला है। श्रीलंका जीत के सीधे ही अगली स्टेज में चली जाएगी, जैसे कि कल इंडिया जीत के आगे पहुँची है। तो आज हम कंप्लीट स्टडी स्ट्रेटेजी डिस्कस करने वाले हैं इस मैच की भी कि कैसे टीम सिलेक्शन होना चाहिए। तो साथियों, अगर आप चैनल पे हमारे नए हैं, पहली बार क्रिकेट विद देवलोक के चैनल पर आए हैं, तो हमारे चैनल क्रिकेट विद देवलोक को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करिए, क्योंकि हम आपके लिए लाते रहते हैं क्रिकेट से जुड़े हुए बहुत ही बहुत ही अधिक रोचक तथ्य, ना ही कि सिर्फ यही आपके dream11 के prediction, इसके अलावा भी बहुत कुछ हम लाते रहते हैं साथियों। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए मैं सीधे चलूंगा अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखेंगे कि कौन-कौन क्या क्या स्ट्रेटेजी आपकी हमारी अगली मैच के लिए हो सकती है और कैसे हम अपनी अच्छी टीम बना सकते हैं। तो साथियों, आप देख सकते हैं कि ये मैच जो है आज 5 सितंबर शिक्षक दिवस भी है, तो मेरे सारे ही गुरुजन लोगों को जिन्होंने मुझे पढ़ाया है उन सबको शिक्षक दिवस की बधाइयाँ भी, ठीक है, और आप सभी को शिक्षक दिवस की बधाइयाँ। तो ग्रुप बी का ये मैच है साथियों, जो कि गद्दाफी स्टेडियम लाहौर पाकिस्तान में खेला जाने वाला है और ये मैच आपका होने वाला है अफगानिस्तान और श्रीलंका के बीच में। 3 बजे से ये मैच स्टार्ट होगा और 2:30 बजे करीब टॉस हो जाएगा और इतने बजे हो ही जाएगा क्योंकि वहां का मौसम बढ़िया है, बारिश के कोई चांस नहीं है, अच्छा गर्म मौसम है। तो साथियों, इस मैच की कंप्लीट स्ट्रेटेजी शुरू करने से पहले एक बार मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि कल के लिए मेरे क्या prediction थे, जो कि मैच नेपाल और आ, भारत के बीच में खेला गया है, वहां पे हम किस तरीके से देखना चाह रहे थे और कहां तक हम सही बैठे, ताकि आपको आइडिया लगे कि क्रिकेट विद देवलोक से आपको सटीक जानकारी दी जा रही है। तो साथियों, ये मैच, ये टीम मैंने, अगर आपको याद है, जो लोग मेरा चैनल फॉलो कर रहे हैं, ये टीम्स मैंने 3 आपको सैंपल टीम दी थी और कहा था कि ऐसी ही टीम एक ग्रैंड लीग जीतेगी। तो अगर आप पहली टीम पे ही नजर मारें तो मैंने आपको ये बताया था उस केस में कि हम जो है इंडिया के लगभग सारे ही बॉलर इसमें रख रहे हैं। तो आप देखिए, मैंने 5 बॉलर रखे थे और मैंने आपको ये भी बताया था कि रोहित टॉस जीत के पहले फील्डिंग लेगा, क्योंकि डकवर्थ लुईस इसमें आपका आ, जो है जरूर आएगा क्योंकि बारिश होने वाली है और हमारे ये गेंदबाज अच्छी गेंदबाजी करके विकेट निकालेंगे और करीब करीब 100-150 का रन जो है ये आपका नेपाल बनाएगा, जिसको कोहली और रोहित, सॉरी, जिसको रोहित और गिल बहुत आराम से चेस कर देंगे, बाकी पीछे के बल्लेबाजों की हमें जरूरत नहीं पड़ेगी। तो एग्जैक्टली वैसा ही हुआ। आपको मालूम है कि 0 विकेट पे ही इंडिया ने पूरा का पूरा गेम जो है डकवर्थ लुईस के हिसाब से अपने नाम कर लिया था। कमी सिर्फ यहाँ रह गई क्योंकि हमारा वीडियो एक दिन पहले आया था और बुमराह अपने घर लौट चुके थे और बुमराह की जगह मोहम्मद शमी आए थे और शमी इतनी बढ़िया गेंदबाजी नहीं कर पाए। और साथ ही साथ भारत ने शुरू के 5-7 ओवर में ही 3 कैच छोड़े, जिससे कि हमारा ये वाला मामला सारा बिगड़ गया। अदरवाइज ये टीम कल बहुत बढ़िया कर सकती थी क्योंकि आसिफ शेख ने रन बनाए हैं, आपने कल देखा है, और एडी बहुत बढ़िया खेला है और कमी ने हालांकि उतनी बढ़िया गेंदबाजी कमी नहीं कर पाया। तो हमारी पहली टीम ही सटीक होने जा रही थी।
इसके अलावा अगर आप नजर डालते हैं हमारी दूसरी टीम पे, दूसरी टीम पे भी मैंने कहा था मैं कोई चेंज नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि शेख तो रन बनाएगा ही बनाएगा और एडी एक अच्छा खिलाड़ी है ही है और कमी को हमने यहाँ पे लिया था। और मैंने ये कहा था कि हमारे बॉलर बुमराह और सिराज ये लगभग लगभग आधी टीम निपटा देंगे, दो दो तीन तीन विकेट नेपाल के खा जाएंगे और नेपाल एकदम खत्म हो जाएगा। तो हुआ क्या, यहाँ पे भी बुमराह था नहीं, इसके बदले जो शमी आए वो उतनी बढ़िया गेंदबाजी कर नहीं पाए और सिराज की गेंदबाजी पे दो तीन कैच छूट गए। तो अगर ऐसा हुआ होता कि शमी ने बढ़िया गेंदबाजी करी होती और साथ ही साथ ये इसकी सिराज की गेंदबाजी पे कैच नहीं छूटे होते, तब भी नेपाल जल्दी निपट जाती और हमारे शुरू के तीन खिलाड़ी जो है काफी बढ़िया करते। तो यही दो टीम, हालांकि ये काफी क्लोज ये टीम वहां पे पहुंची है, तो स्ट्रेटेजी हमारी बिल्कुल ठीक जा रही थी। एक तो बुमराह बाहर रह गए, दूसरा इंडिया ने कैच बहुत छोड़ दिए, इससे हमें नुकसान हुआ। और साथियों थोड़ा सा ये भी ध्यान में रखना पड़ेगा कि वर्ल्ड कप जो है आने वाले समय में है और जब हम हमारी टीम नेपाल के खिलाफ ही 230 रन करीब खा जाएगी 50 ओवर में, तो वर्ल्ड कप जीतने के चांस हमारे काफी कम है, क्योंकि नेपाल जब इतने रन बना रही है, वो बात अलग है हमने जीरो विकेट पे डकवर्थ लुईस से चेस कर दिया, वो एक अलग चीज है। तो हमारे चांसेस काफी धूमिल हो जाते हैं वर्ल्ड कप में, तो बहुत ज्यादा उम्मीद नहीं पालनी चाहिए। हालांकि इंडिया इंडिया में स्ट्रॉन्ग जरूर है, लेकिन मुझे बहुत ज्यादा उम्मीद नहीं है। तो ये तो थी कल की बात। अब हम आगे चलते हैं कि क्या अगला स्ट्रेटेजी जो है रहेगी AFGHANISTAN VS SRILANKA के बीच में। तो हेड टू हेड रिकॉर्ड अगर आप इनका देखेंगे, टोटल 10 मैच इन दोनों ने आपस में खेले हुए हैं, जिसमें से 6 श्रीलंका ने जीते हैं और 3 जो है आपके जीते हैं AFGHANISTAN ने। एक नो रिजल्ट रहा है। ASIA CUP में अगर एक दिवसीय क्रिकेट की बात करते हैं तो इनका मुकाबला बराबरी पर छूटा है, 50-50% इनका चांस रहा है। और AFGHANISTAN का करंट फॉर्म बहुत खराब चल रहा है, क्योंकि लास्ट 5 के 5 मैच AFGHANISTAN हार के आया हुआ है। श्रीलंका का करंट फॉर्म बहुत बढ़िया है, 5 के 5 मैच जो ये खेल रहा है सारे के सारे जीत कर आया है। इनफैक्ट अगर आप श्रीलंका का रिकॉर्ड देखेंगे तो लास्ट जो 11 वनडे इसने खेले हैं, उन लास्ट की लास्ट 11 वनडे को ये जीत कर आई है, मतलब ये इसकी विनिंग स्ट्रीक चल रही है बढ़िया। तो आगे भी इस मैच में भी श्रीलंका के ही जीतने के चांसेस हैं। और जो सीरीज अभी इनके बीच में खेली गई थी वो श्रीलंका के में ही खेली गई थी, AFGHANISTAN SRILANKA खेलने के लिए गई थी, तो वहां पे पहला मैच जो है AFGHANISTAN ने जीत लिया था, लेकिन उसके बाद 2 मैच हारी थी, 2-1 से सीरीज ये हार गई थी। तो हेड टू हेड में भी श्रीलंका आगे और ओवरऑल में भी श्रीलंका आगे दिख रही है। सिर्फ और सिर्फ ASIA CUP में ही जो है मुकाबला बराबरी का दिख रहा है। AFGHANISTAN <clears throat> स्क्वाड की अगर आप बात करें तो स्क्वाड नहीं, कुछ इंपॉर्टेंट खिलाड़ी को हम यहाँ पे देखेंगे, बाकी डेटा स्टैट सबका करियर आपके सामने ही है, आप देख सकते हैं। रहमानुल्लाह गुरबाज एक अच्छा खिलाड़ी है, 39 की एवरेज से इसने रन बनाए हैं और 5 शतक ये आपका आ, बना चुका है। तो आप देख सकते हैं एक सौ इक्यावन इसका हाईएस्ट है। और क्योंकि ये कंप्लीटली बैटिंग विकेट आज का होने वाला है, और जब कंप्लीटली बैटिंग विकेट होने वाला है इसका मतलब ये है कि ये आज रन बनाएगा तो आपकी टीम में होना चाहिए। जादरान की करंट फॉर्म किसी से छुपी नहीं है, ये लगातार रन बना रहा है और ये जब श्रीलंका में भी अभी सीरीज खेल कर आया था वहां भी इसने लगातार रन बनाए थे, 56 का इसका एवरेज है, 4 शतक ये लगा चुका है, तो ये भी आपकी टीम में रहना चाहिए। रहमत शाह और शाहिदी भी ठीक ठाक खेल रहे हैं, लेकिन सारे खिलाड़ी हम इनके नहीं ले सकते क्योंकि हमने श्रीलंका के खिलाड़ियों का भी सिलेक्शन अपनी टीम में करना है। नजीबुल्लाह जादरान वापस आया है, लेकिन कोई बहुत बेहतर नहीं दिख रहा है। नबी भी पिछले एक आध मैच से फीके ही नजर आ रहे हैं, हमेशा एक दो विकेट निकालते थे, लेकिन अब ये ट्रेंड इनका धीरे धीरे खत्म हो रहा है और आज भी नबी को विकेट मिलेंगे ऐसे चांस काफी कम है, तो नबी को आज के लिए ड्रॉप किया जा सकता है। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है लेकिन ड्रॉप करेंगे। मैं जाना चाहूंगा गुलबदीन नायब के साथ, क्योंकि नायब एक बेहतरीन जो है ऑलराउंडर के रूप में उभर रहा है। आप देखें अठहत्तर मैच में इसके बयासी नॉट आउट के साथ बीस की एवरेज से पांच अर्धशतक लगाए हुए हैं और साथ ही साथ अड़सठ विकेट भी लिए हैं और ये पिछले मैच में भी अच्छा करा था, तो ये इसको लेना ज्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। हालांकि आप देख सकते हैं कि फिर इसको भी ड्रॉप किया जा सकता है क्योंकि रन में बनाने में इतना तेज ये है नहीं और विकेट भी इसने हर मतलब लेस देन वन विकेट इसने ले रखा है, हर मैच में एक से कम विकेट ही ये लेता है और क्योंकि ये बैटिंग ट्रैक होगा तो विकेट मिलने के चांस अभी भी इसको काफी कम होंगे। दो इसके बाद साथियों आप देख सकते हैं करीम जैनत। करीम जैनत ने दो मैच खेले हैं, विकेट कोई ये ले नहीं पाया है और दस ही रन इसने बनाए हैं। नया खिलाड़ी है, बहुत बढ़िया ये नहीं कर रहा, हालांकि टी ट्वेंटी में ये ठीक ठाक कर रहा था लीग उधर आपका जो प्रोफेशनल क्रिकेट होती है उनमें, ठीक है, लेकिन यहाँ ये फ्लॉप चल रहा है। राशिद पिछले कुछ एक दो मैचों से ऑफ कलर नजर आए हैं, लेकिन बल्ले से इन्होंने काफी कोशिश करी थी, पिछले बार बांग्लादेश के खिलाफ काफी तेज रन बनाने की कोशिश करी थी, लेकिन ये विकेट लेस गए थे। ऐसा बहुत कम होता है कि राशिद विकेट लेस जाए, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं बड़ा खिलाड़ी है तो ड्रॉप तो शायद राशिद नहीं हो सकता, कुछ एक टीम में आपको रखना पड़ेगा, बाकी और जगह से आप इसको देख सकते हैं। मुजीब और जो फजल फारूकी है इनसे मुझे ज्यादा उम्मीद है, तो इनको रखना चाहिए। तो इस हिसाब से ये टीम है। जादरान और रहमानुल्लाह गुरबाज तो आपकी टीम में रहेंगे रहेंगे, राशिद, फजल फारूकी और आप मुजीब, तो यहां से पांच खिलाड़ी जा सकते हैं, छह खिलाड़ी आप श्रीलंका के देख सकते हैं, कॉम्बिनेशन ऐसा रहेगा। हेड टू हेड प्रदर्शन की अगर आप बात करते हैं तो जादरान आप देखें, इसने श्रीलंका के खिलाफ पिछहत्तर के एवरेज से रन बनाए हैं, एक सौ बासठ हाईएस्ट, इनफैक्ट जो एक सौ बासठ हाईएस्ट है इसका, ये श्रीलंका के खिलाफ ही है, इसका करियर बेस्ट भी श्रीलंका के खिलाफ आया है, इसका मतलब इसको श्रीलंका की गेंदबाजी अच्छी लगती है, तो ये आपके कप्तान का मटेरियल हो सकता है और बैटिंग विकेट है, रन बनाएगा बनाएगा। दो शतक और दो अर्धशतक ये उनके खिलाफ बना चुका है। रहमान अल्लाह गुरबाज हालांकि इतना सक्सेसफुल नहीं रहा है श्रीलंका के खिलाफ, लेकिन फिर भी बड़ा खिलाड़ी है तो रख सकते हैं। ठीक इसी तरीके से रहमत शाह भी अड़तीस के एवरेज से रन बना के आठ मैच में चार अर्धशतक बना बना चुका है, तो ऐसा हो सकता है कि गुरबाज को ड्रॉप करके आप शाह को ट्राई करें। ठीक इसी तरीके से आप शाहिदी को देखें तो श्रीलंका के खिलाफ बहुत बढ़िया रिकॉर्ड नहीं है, सिर्फ एक अर्धशतक ये बना पाया है। जादरान का बहुत बढ़िया रिकॉर्ड नहीं, चौबीस की एवरेज से भी यही ये भी एक ही अर्धशतक बना पाया है।
नबी की अगर आप बात करें तो 10 मैच में 11 विकेट इसने लिए हैं, मतलब हर मैच में विकेट ले रहा है। और नबी का भी जो बेस्ट है, करियर बेस्ट बॉलिंग जो नबी की है, 30 रन देके 4 विकेट, ये भी श्रीलंका के खिलाफ ही आई है। तो एक चांस बन सकता है कि आप इसको कहीं टीम में जगह दें। हालाँकि 10 मैच में इकतालीस ही रन बनाए हैं, रन बहुत ज्यादा नहीं बना पाया है, लेकिन रन की मेरे हिसाब से वहाँ तक जाने की शायद जरूरत ना पड़े, क्योंकि नबी काफी पीछे खेलता है, बैटिंग ट्रैक है, तो शायद पूरे के पूरे आउट ना हो। और ये अगर आउट हो भी तो बाद में हिटिंग करने में आउट होगा। स्ट्राइक रेट इसका काफी बेहतरीन है और एक विकेट ये, चार विकेट ये एक बार ले भी चुका है। इसके बाद गुलबदीन नायब की बात करें तो छह मैच में तिरसठ रन है, लेकिन छह मैच में छह विकेट भी ले चुका है। चौंतीस पे तीन जो इसका बेस्ट है वो भी श्रीलंका के ही खिलाफ है। इसका मतलब जादरान, नबी और गुलबदीन इनने श्रीलंका के खिलाफ अपना बेस्ट निकालकर दिया हुआ है, तो आपके किसी कॉम्बिनेशन में ये खिलाड़ी रह सकते हैं दोस्तों। इसके बाद जैनत की बात करें, ये अभी खेला नहीं श्रीलंका के खिलाफ। राशिद खान ने छह मैच में नौ ही, नौ ही विकेट लिए हैं, सैंतीस पे चार इसने लिए हैं। हालाँकि आप देख सकते हैं छह मैच में एक में ही चार लिए हैं, बाकी नौ। और एवरेज इसका बहुत बेहतरीन है और स्ट्राइक रेट भी इसका काफी बेहतरीन है, ठीक है, तो लिया जा सकता है। राशिद को आप जरूर रख सकते हैं, लेकिन कप्तान का मटेरियल नहीं रहेगा। कप्तान का मटेरियल बल्लेबाज रहेंगे आज के मैच में, इसको आप थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, ठीक है। इसके बाद मुजीब रहमान को आप देखें तो ये ऑफ कलर रहा है श्रीलंका के खिलाफ, आठ मैच में सिर्फ चार ही विकेट ले पाया है और प्रदर्शन काफी खराब है, चौसठ का एवरेज, चालीस का स्ट्राइक रेट। तो मे भी इसको आप छोड़ सकते हैं क्योंकि श्रीलंका स्पिन की बेहतरीन खिलाड़ी है और मुजीब इतना बड़ा गेंदबाज नहीं, स्पिनर नहीं है जो श्रीलंका को कष्ट में डाल सके। फरूकी को जरूर आप देखें, छह मैच में छह विकेट ले चुका है, शुरू में आएगा, विकेट में थोड़ी बहुत मदद रहती है तो क्या पता वहाँ पर ये विकेट निकाल ले, लेकिन बॉलर्स के चांस कम रहेंगे, मैं पहले ही आपको बता दे रहा हूँ। इस हिसाब से आप टीम सेलेक्ट करेंगे। बेंच स्ट्रेंथ से मुझे नहीं लगता कि कोई खिलाड़ी वहाँ पर शिफ्ट होगा, जो खिलाड़ी जो टीम पिछले मैच में खेली है एग्जैक्टली वही टीम आगे भी खेलने वाली है, ठीक है। इसके बाद श्रीलंका का स्क्वाड देखते हैं तो स्क्वाड क्या यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ियों की अगर आप बात करते हैं, निशांका अच्छी फॉर्म में दिख रहा है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, इसको देखना भी पड़ेगा। आप देखें उनतालीस का एवरेज है, तीन शतक लगा चुका है, बैटिंग ट्रैक है तो ये रन बना सकता है। इनफैक्ट दोनों ओपनर इनके आप जो है अगर ये पहले बल्लेबाजी करती है तो इनको निशांका को और दिमुथ करुणारत्ने, इन दोनों को ओपनर ओपनरों को आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। तो ये भी तैंतीस के एवरेज से एक शतक लगा चुका है। इसके बाद आता है कुशल मेंडिस, बड़ा खिलाड़ी है, 107 मैच में 31 की एवरेज है और ये भी दो शतक लगा चुका है। इंपॉर्टेंट है कुशल परेला जो कि 107 मैच में छह शतक लगा चुका है। हालाँकि अभी तक इतना बढ़िया दिखा नहीं है, लेकिन अगर ये खेलेगा तो इस खिलाड़ी के साथ जाना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो ये टॉप फोर जो है इसके, इसको आप जरूर ध्यान में रखेंगे। इसके बाद बात आती है आपकी सदीरा विक्रमा की। लास्ट मैच में इनफैक्ट अगर आप देखें श्रीलंका को जिताने का काम इसी ने किया है। अर्धशतक बना गया था ये, काफी बढ़िया अर्धशतक बनाया था, बाद में मारने के चक्कर में ये स्टंप आउट हुआ था, ठीक है, स्टंप आउट हुआ था, मारने के चक्कर में तो नहीं कह सकते क्योंकि मैंने एग्जैक्टली देखा नहीं कि ये कैसे आउट हुआ था। तो इसको आप देखें बत्तीस का इसका एवरेज है। तो सारे ही खिलाड़ी अगर आप टॉप ऊपर से देखने में आते हैं, इसके बाद चरिता असलांका, क्योंकि सदीरा विक्रमा और असलांका ने ही मैच जिताया था, असलांका सबसे बेहतर नजर आ रहा है AFGHANISTAN के खिलाफ, बयालीस का एवरेज है, एक शतक नौ अर्धशतक लगा चुका है। तो शुरू के अगर आप खिलाड़ियों को देखते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः की छः खिलाड़ियों का अगर आप रन बनाने का तरीका देखें, उनतालीस तैंतीस इकतीस इकतीस बत्तीस बयालीस, सब की सब रन बना रहे हैं, सबका एवरेज बढ़िया है, ठीक है। इसके बाद इनका ऑलराउंडर शनाका आता है, तो ये चौबीस ही आपके जो है अभी तक विकेट ले पाया है और रन भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। तो असलांका सॉरी शनाका जो है आपका ड्रॉप हो सकता है, कप्तान को ही हम ड्रॉप कर सकते हैं क्योंकि हमारी dream11 में बहुत बढ़िया बेहतर हमको करके देने वाला ये नहीं है। डिसिल्वा की अगर आप बात करेंगे तो डिसिल्वा विकेट निकाल सकता है, अगर स्पेशली जब श्रीलंका ने पहले खेल के अगर बड़ा स्कोर बना दिया तो वहां पे फिर डिसिल्वा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि लास्ट में जो इनके बीच में सीरीज खेली गई है किसी एक मैच में ये मैन ऑफ the match भी रहा है दोस्तों, इसका भी आप ध्यान देंगे, ठीक है। तो एक ठीक ठाक ऑलराउंडर कैटेगरी में ये आता है। इंपॉर्टेंट पिक रहेगा आपके लिए महीश, महीश थीक्षाना। थीक्षाना एक बढ़िया खिलाड़ी है दोस्तों, इसको रखना चाहिए, अच्छा स्पिनर है, राइट आर्म ऑफ स्पिन ये करता है। और वहां देख लीजिए अगर उल्टे हाथ के बल्लेबाज हैं, पीछे अगर आप जाके देखेंगे तो उल्टे हाथ के बल्लेबाज है, तो वैसे ही ये इफेक्टिव नजर आएगा। पच्चीस रन देके चार विकेट है, बेहतरीन एवरेज है, मतलब मैं राशिद से ऊपर इसको रखूंगा अगर विकेट लेने की बात आएगी और dream11 में पॉइंट देने की बात आएगी, ठीक है। चार बार चार विकेट लेने का कारनामा कर चुका है। रजिता पच्चीस मैच में इकतीस विकेट है, बढ़िया कर रहा है, ठीक है, इसको भी आप रख सकते हैं, इकतीस पे तीन है। इसके बाद आते हैं महेश आपके मथीश पथिराना। पथिराना बत्तीस रन देके चार विकेट पिछले ही मैच में इसने निकाले हैं AFGHANISTAN के खिलाफ, अपने करियर का बेस्ट दिया है और ये खिलाड़ी आगे भी बेस्ट देने की क्षमता रखता है, स्पेशली अगर चेस कर रही होगी आपकी AFGHANISTAN तो फिर ये बड़ा घातक हो जाएगा। तो यहां से अगर आप पिक, आपकी पिक रहेगी ऊपर के टॉप चार बल्लेबाज, इसके तीन बल्लेबाज आप रखिए और तीन बल्लेबाज के साथ दो ही इसके गेंदबाज रखिए और एक ऑलराउंडर रखिए, तो छह पांच खिलाड़ी उनके रखिए, ठीक है। उस हिसाब से कॉम्बिनेशन आपके बनने वाले हैं। हेड टू हेड प्रदर्शन की भी बात करें तो निशांका ने AFGHANISTAN को काफी उधेड़ा है और छह मैच में दो सौ पचपन रन इसने बनाए, पिचासी हाईएस्ट के साथ, इक्यावन का इसका एवरेज है। और दिमुथ करुणारत्ने ने भी इकतालीस के एवरेज से रन बनाए हैं और छप्पन इसका हाईएस्ट है। तो इसीलिए मैंने कहा था कि इन दोनों को ही कैप्टन वाइस कैप्टन आप कर सकते हैं, बैटिंग ट्रैक रहेगा, बड़ा स्कोर ये कर सकते हैं। मेंडिस ऑफ कलर रहा है, बहुत ज्यादा रन नहीं बना पाया है AFGHANISTAN के खिलाफ, लेकिन फिर भी एकदम से बाहर नहीं कर सकते, लेकिन किसी मैच में किसी एक टीम में ड्रॉप किया जा सकता है। कुशल परेरा ने श्रीलंका को काफी उधेड़ा है और ये शतक लगा चुका है, सॉरी एक अर्धशतक उनके खिलाफ लगा चुका है, अठहत्तर बनाए हैं इसने और बयालीस की एवरेज से रन इसने बनाए हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे निशांका, करुणारत्ने और कुशल परेरा, इनका बेहतरीन प्रदर्शन इनके खिलाफ रहा है। सदीरा ने भी चौवालीस रन, दो ही मैच खेल के चौवालीस रन बनाए हैं, ठीक है। इसके अलावा असलांका को आप देखें, तिरसठ रन इसने बनाए हैं, तिरसठ की एवरेज से रन बनाए हैं, दो अर्धशतक बनाए हैं। तो सभी खिलाड़ियों का, बल्लेबाजों का बेहतरीन प्रदर्शन लग रहा है आपके AFGHANISTAN के खिलाफ। इसके बाद आप देख सकते हैं शनाका को, शनाका ने सात मैच में एक ही विकेट लिया है और इतनी पीछे तक बल्लेबाजी आने की जरूरत नहीं है, तो शनाका इन ग्राउंड्स पे रिजेक्ट होता है, इनको हम नहीं रख सकते हैं। आठ मैच में पांच विकेट लिए हैं सिर्फ सिर्फ डिसिल्वा ने, और रन भी आप देखें केवल इक्यावन ही बनाए हैं, तो डिसिल्वा को भी ड्रॉप किया जा सकता है। तो रखेंगे किसको? तीक्षणा आपका जरूर रहेगा क्योंकि पांच मैच में पांच विकेट इसने लिए हुए हैं, लेकिन इस मैच में काफी बेहतर कर सकता है। रजीता इनके खिलाफ काफी बढ़िया रहा है, पांच मैच में नौ विकेट लिए हुए हैं, और पथिराना ने एक मैच खेल के एक ही विकेट लिया है। लेकिन मैं इन तीनों गेंदबाजों को अपनी टीम में रखूंगा, इन तीन गेंदबाजों को रखूंगा और ऊपर से रखूंगा इनके तीन बल्लेबाज, और वहां से मैं रखूंगा आपके पांच खिलाड़ी। पांच खिलाड़ियों में जिसमें उनके तीन बल्लेबाज रहेंगे, दो बॉलर रहेंगे। इस हिसाब से स्ट्रेटेजी रहने वाली है दोस्तों, इसको आप जरूर ध्यान में रखेंगे। इसके बाद इनकी ये बेंच स्ट्रेंथ है, बेंच स्ट्रेंथ से कोई खिलाड़ी वहां जाने की उम्मीद नहीं है दोस्तों। इसके बाद आप देखते हैं कि कैसा विकेट रहेगा। देखिए पूरा का पूरा बैटिंग विकेट है और बैटिंग विकेट है। आपको मालूम है कि अभी लास्ट मैच में ही तीन सौ चौंतीस रन का स्कोर बांग्लादेश ने बनाया और आसानी से उन्होंने डिफेंड किया, तो बड़े स्कोर भी बनते हैं। और श्रीलंका के जिस तरीके से खिलाड़ियों का एवरेज दिख रहा है और परफॉर्मेंस AFGHANISTAN के खिलाफ दिख रही है, और ये श्रीलंका भी तीन सौ के ऊपर रन बना सकती है, इसके लिए तैयार रहे। अगर वो पहले खेलती है तो श्रीलंका की बैटिंग काफी काम आने वाली है। स्लो पिच रहे और बिग हिट इसमें जो है इजी नहीं रहेंगे। हालांकि पिछले मैच में आपने देखा शुरू में मेहदी हसन मिराज और रहमानुल्लाह रहम सॉरी जो उनका ओपनर नईम है, ठीक है, तो इन्होंने क्या किया, बड़े आराम से पहले शुरू में इन्होंने इनिंग, इनिंग बिल्ड करी और जो सिक्स भी इनके बल्ले से निकले बाद में बहुत सेट होने के बाद निकले, पहले किसी ने बिग हिट नहीं करी थी, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि जनरली चेजिंग जो है आसान रहती है, और लेकिन ये चेजिंग आसान AFGHANISTAN के लिए दोस्तों नहीं रहेगी। श्रीलंका खेलेगी तो उसके लिए चेजिंग आसान रहेगा, AFGHANISTAN इसमें बड़ा स्कोर चेज नहीं कर पाएगी। तो यहाँ पे मैं करेक्ट करूंगा, टॉस टू बॉल नहीं होगा, अब की बार हम करेंगे टॉस टू बैट। जो भी टॉस जीतेगा वो पहले बैटिंग करेगा। पाकिस्तान ने तीन सौ अड़तालीस यहाँ पे चेस किए हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। ऐसे ही अगर मान लीजिए AFGHANISTAN तीन सौ का बड़ा स्कोर बनाती है तो श्रीलंका चेज कर सकता है, ठीक है। लेकिन श्रीलंका तीन सौ बनाएगी तो फिर शायद AFGHANISTAN इसको चेज नहीं कर पाएगा, क्योंकि गेंदबाजी हालांकि काफी कमजोर गेंदबाजी श्रीलंका की है, उनके प्राइम तेज गेंदबाज और उनका सुपरस्टार हसरंगा नहीं खेल रहा है, लेकिन उसके बाद भी उनकी गेंदबाजी पथिराना, रजीता, थीक्षाना को लेकर एक मजबूत गेंदबाजी बनती है, ठीक है दोस्तों।
और इसके बाद कहीं ना किसी किसी ना किसी टीम में आप जो है डिसिल्वा को ऐड कर सकते हैं ताकि वो विकेट निकाल सके। तो उनहत्तर मैच ये शायद मैंने इसको अपडेट नहीं किया है तो ये एक मैच पुराना है, हालाँकि इससे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। उनहत्तर मैच में चौंतीस जो है पहले बैटिंग करने वाला जीता है और तैंतीस दूसरी बैटिंग करने वाला जीता है, लेकिन अब शायद ये सत्तर मैच में पैंतीस आ जाएगा। ये सत्तर मैच में पैंतीस पहले बैटिंग वाला, क्योंकि इसमें बांग्लादेश वाला मैंने इंक्लूड नहीं किया है, तो पहले बैटिंग वाला ज्यादा जीत रहा है। हाईएस्ट स्कोर तीन सौ पिछहत्तर इस पे बना है तीन विकेट पे जिम्बाब्वे के खिलाफ, और आपने देखा पिछले मैच में बांग्लादेश ने भी इतने ही तीन सौ चौंतीस के आसपास रन बना दिए थे। लोएस्ट भी आप देखें एक सौ पैंतालीस है, जो कि ठीक ठाक स्कोर है, और डिफेंड जो किया गया है वो एक सौ अठहत्तर काफी पुराना है, उन्नीस सौ अस्सी, इस रिकॉर्ड की बहुत ज्यादा वैल्यू नहीं है दोस्तों। इसके अलावा पहली फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर देखेंगे तो दो सौ पचास से साठ के बीच में रहता है और सेकंड इनिंग में थोड़ा सा कम हो जाता है, तो इसीलिए जो टॉस जीतेगा वो पहले बैटिंग करने की सोचेगा। बेस्ट इसमें जो बॉलिंग है स्पिनर जयसूर्या ने करी है, सत्रह रन देके पांच विकेट। फास्ट बॉलर में छह विकेट लिए हैं और लांस क्लूजर ने नाइनटीन नाइनटी सेवन में। तो हालांकि ये दोनों रिकॉर्ड काफी पुराने हैं, तो इनकी अब कोई इतना सिग्निफिकेंट यूज नहीं है, ठीक है, इसको आप जरूर देख सकते हैं। इसके बाद आप इसमें देखते हैं हाईएस्ट स्कोर जो है एजाज अहमद ने गद्दाफी में इंडिया को उधेड़ा था, मैंने पहले भी आपको बताया है, ठीक है, गद्दाफी स्टेडियम में। तो यहाँ पे तेज रन उस समय बनाए गए थे, लेकिन अब भी हिटिंग इतनी आसान नहीं रहती, ठीक, और अब इतने भयंकर खिलाड़ी रहे भी नहीं, भी जयसूर्या और एजाज अहमद है, इस तरीके के खिलाड़ी अब रह भी नहीं गए। और पेस बॉलर्स को आप देखें तो पांच सौ उन्नीस विकेट इन्होंने यहाँ पे लिए हुए हैं, लेकिन पिछले मैच में आपने देखा कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ था, ठीक है। इनफैक्ट बांग्लादेश के तो पूरे विकेट गिरे भी नहीं थे, ठीक है। इसके अलावा स्पिनर्स ने दो सौ सॉरी स्पिनर्स ने दो सौ छत्तीस विकेट लिए हुए हैं, मोस्ट विकेट इसने वसीम अकरम ने लिए हुए हैं, ठीक है, और शामी ने और अख्तर ने। तेज गेंदबाजी ज्यादा इफेक्टिव दिख रही है, लेकिन अब वो तेज गेंदबाजी भी उतनी तगड़ी नहीं है, तो स्पिनर्स का पथिराना जो है इसमें जरूर अच्छा काम कर सकता है, रजीता अच्छा काम कर सकते हैं, ठीक है। Left arm pacers leg spinners ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं, लेकिन क्योंकि ये बैटिंग ट्रैक होने वाला है तो अब बॉलिंग की बहुत ज्यादा बात इस पे होगी नहीं दोस्तों, ठीक है। तो ये थी कंप्लीट PITCH REPORT। और इसके बाद आप देख सकते हैं की प्लेयर्स क्या क्या रह सकते हैं, निशांका, करुणारत्ने, थीकसाना और पथिराना। तो इन चारों को मैं की प्लेयर रख रहा हूं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं इसमें से असलांका को छोड़ दूंगा या मेंडिस को छोड़ दूंगा, क्योंकि मैंने इसके छह खिलाड़ी रखने हैं, ठीक है। और इनमें आप देखेंगे तो जादरान मैं यहाँ पे जरूर रखूंगा क्योंकि ये बढ़िया कर रहा है इनके खिलाफ। गुरबाज ने इतना अच्छा किया नहीं, लेकिन मैं इसको जरूर रखूंगा क्योंकि ये बैटिंग ट्रैक है। और राशिद को मैं यहाँ पे जगह दूंगा और फजल फारूकी और मुजीब को। तो यही पांच खिलाड़ी जो हैं मुझे लगता है कुछ ना कुछ मादा, कुछ ना कुछ बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं श्रीलंका के खिलाफ। बाकियों के किसी के बस का मुझे बहुत ज्यादा इसमें नहीं लग रहा है दोस्तों, इस चीज का भी आप थोड़ा सा ध्यान देंगे। तो की प्लेयर मैंने आपको ये बताए हैं। इसके अलावा जो छूट रहे हैं, जैसे इसमें असलांका आपका छूट रहा है, वो सिर्फ इसलिए छूट रहा है कि असलांका बहुत पीछे बल्लेबाजी करने आता है और ये इतना आसान विकेट रहेगा कि शुरू के दो तीन चार ही काम कर जाएँगे। ठीक है दोस्तों, इसलिए असलांका को यहाँ पे मैंने नहीं दिखाया हुआ है। और ये जो सीरीज है अभी इनके बीच में खेली गई थी, आप देखें तो पहला मैच है अभी ये 2023 मतलब दो तीन महीने पहले का ही मैच है, आप इसको देख सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे देखें अफगानिस्तान ने टॉस जीता था और पहले फील्डिंग करी थी, दो जून का ये मैच है और पहले फील्डिंग करी थी तो श्रीलंका को कहा था, तो श्रीलंका ने इसमें आपके दो सौ अड़सठ रन बनाए थे। असलांका इसमें इक्यानवे रन बना के गया था, डिसिल्वा इक्यावन और अड़तीस निशांका बनाए गए थे। तो सारे बल्लेबाजों ने रन बनाए थे, लेकिन फजल फरूकी जो इनका बढ़िया गेंदबाज है, इसने हेमंतोटा में दो विकेट ले लिए थे और इसके बाद एक जो आपका विकेट है मुजीब ने और एक नबी ने लिया था, लेकिन इसको अफगानिस्तान चेस कर गया था, है हेमंतोटा में इसको चेस कर गया था, क्योंकि जादरान जो है आपका इब्राहिम जादरान, इसने 98 रन की बढ़िया पारी खेल दी थी और शाहिदी और अहमद शाह ने भी पचपन और अड़तीस रन बनाए थे। नबी भी सत्ताईस नॉट आउट बनाया गया था क्योंकि बैटिंग ट्रैक था। रजीता ने दो विकेट लिए थे और छह विकेट से अफगानिस्तान ये मैच जीता था। हेमंतोटा में ये मुकाबला खेला गया था और जादरान को इसके लिए मैन ऑफ द मैच दिया गया था दोस्तों। ठीक है, इसके बाद सेकंड देखते हैं, तो ये तो खैर मैंने करेक्ट नहीं किया, हेमंतोटा में ही था या कहीं और था, तो वेन्यू शायद मैंने करेक्ट नहीं किया हुआ है। लेकिन फिर देखें दूसरी बार श्रीलंका ने कहा कि चलो हम जीतते तो हम बैटिंग करते हैं, और श्रीलंका ने पहले बैटिंग करके तीन सौ तेईस रन का छह विकेट पे विशाल स्कोर बनाया था। मेंडिस अठहत्तर, दिमुथ करुणारत्ने बावन, निसंका तैतालीस शुरू के ही बनाए गए थे और सदीरा ने फिर चौवालीस बनाए थे और दो एक दो विकेट यहाँ पे नबी ने लिए थे, एक विकेट आपका मुजीब ने लिया था। और यहाँ पे फिर अफगानिस्तान मुकाबला नहीं कर पाई थी किसी भी तरीके से, एक सौ इक्यानवे ऑल आउट हो गई थी। सिर्फ जादरान जिसने पहले मैच में भी रन बनाए थे, दूसरे में भी इसने रन बनाए, शाहिदी और तीनों ने इसमें रन बनाए, लेकिन ये ना काफी रहे, टीम को जीता नहीं पाए। और डिसिल्वा यहाँ पे तीन विकेट ले गया था और डिसिल्वा को ही मैन ऑफ द मैच मिला था। सिर्फ तीन विकेट लेने पे मैन ऑफ द मैच नहीं मिला था क्योंकि डिसिल्वा ने आ, कुछ तीस पैंतीस रन भी यहाँ पर बनाए थे, ऑलराउंड परफॉर्मेंस के लिए दिया था। ठीक है दोस्तों, इसके बाद ये तीसरा मैच आता था। तीसरे मैच में अफगानिस्तान ने टॉस जीत के पहले बैटिंग करी, लेकिन यहाँ पे फिर अफगानिस्तान के पास जो तेज गेंदबाज उनका चमीरा था, इसकी गेंदबाजी का कोई मुकाबला नहीं रहा। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ASIA CUP में श्रीलंका कमजोर गेंदबाजी के साथ आई है, क्योंकि आप देखें हसरंगा और चमीरा ने मिलकर ही सात विकेट चटकाए थे और ये दोनों ही खिलाड़ी नहीं खेल रहे हैं दोस्तों। ठीक है, तो 116 पे इन्होंने इनको बिल्कुल खत्म कर दिया था। जादरान ने फिर रन बनाए थे, नबी ने रन बनाए थे और यहाँ पे आप देख सकते हैं आ, इतना ही कर पाए थे। और 300 इन्होंने तो खैर काफी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करी थी। और यहाँ पे फिर जो है आपका श्रीलंका ये मैच जीत गया था। तो यहाँ पे विनर मैंने इसको चेंज नहीं किया था, तो ये श्रीलंका जो है इस मैच को बहुत आसानी से जीत गया था। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे चमीरा आपका मैन ऑफ द मैच रहा था और दो एक से सीरीज जो है ये आपका बांग्लादेश जीत गई थी। और इन्हीं सब स्टेट्स को आधार मानते हुए, बेस मानते हुए जो टीम हम सेलेक्ट कर रहे हैं, तो वो टीम देखिए दोस्तों मैंने ये करी है। इस केस में मैंने, क्योंकि जादरान इनका बेहतरीन चल रहा है, तो जादरान को मैंने इसमें कप्तान किया हुआ है और पथिराना एक अनयूजुअल सी टीम मैंने देने की कोशिश करी है। पथिराना को मैंने यहाँ पे कैप्टन किया हुआ है। बाकी आप देखें, असलांका, निसांका, शनाका और डिसिल्वा, ये मैंने सिर्फ़ इनकी जो है बॉलिंग जो ऑलराउंड परफॉर्मेंस है उसके दम पे लिया हुआ है। अब आप कह सकते हैं कि यहाँ पे आपने जो है सिर्फ़ निशांका लिया है, करुणा रत्ने और मेंडिस गायब कर दिए हैं। तो आप चाहते हैं तो असलांका को हटा के करुणा रत्ने, मेंडिस या समीरा में से किसी को रख सकते हैं, ठीक है। तो ये एक इफ़ेक्टिव टीम रहने वाली है। तो मैंने यहाँ पे छह जो है श्रीलंका के खिलाए हैं, जैसे मैंने कहा था कि मैं छह पाँच के कॉम्बिनेशन से चलूँगा, तो ये छह पाँच का कॉम्बिनेशन से मैं चला भी हूँ। दूसरे मैच में आप देखें, मैंने श्रीलंका को ज़्यादा वेटेज दिया है, सात खिलाड़ी मैंने खिलाए हैं और दोनों ही ओपनर, जैसा कि मानता हूँ श्रीलंका अगर पहले टॉस करके जीत के पहले बैटिंग करती है तो ये दोनों ओपनर ही बड़ा स्कोर करने की क्षमता रखते हैं, तो इनको ही कैप्टन वाइस कैप्टन कर दिया है। और गेंदबाजी मैंने काफ़ी मज़बूत कर ली है यहाँ पर आप देखें श्रीलंका की, ताकि ये आराम से मैच जीत जाए। तो ये भी एक बढ़िया कॉम्बिनेशन है। और तीसरे कॉम्बिनेशन में आप देखें तो यहाँ पे मैंने फिर से छह खिलाड़ी लिए हैं आपके श्रीलंका के। यहाँ पे मैंने विक्रमा और निशांका को लिया हुआ है, जो इनका ओपनर है और इनका जो सेकंड डाउन खिलाड़ी आता है इनको मैंने लिया हुआ है। और मैं मान के चल रहा हूँ कि क्या पता राशिद खान और मुजीब उनके विकेट सस्ते में निकाल दे, बीस पच्चीस में निकाल दे, तो फिर ये इनके खिलाड़ी गुरबाज और जादरान, अगर ये पहले बैटिंग कर लेते हैं तो गुरबाज और जादरान भी, अगर मतलब अफ़गानिस्तान पहले बैटिंग करती है तो ये दोनों ही बड़ा स्कोर करने की जो है क्षमता रखते हैं। क्योंकि देखिए दो एक से सीरीज जो है हारी है अफ़गानिस्तान, थ्री ज़ीरो से नहीं हारी है, एक जीती है। ASIA CUP में फिफ्टी फिफ्टी का इनका रहा भी है, तो ऐसा एकदम से दरकिनार भी नहीं कर सकते हैं कि अफ़गानिस्तान हारी जाएगा, लेकिन मेरा मानना है कि श्रीलंका इसमें काफ़ी मजबूत है। तो इस हिसाब से अगर आप दोस्तों टीम बनाएंगे तो मुझे लगता है कि आप एक बेहतर रिजल्ट की तरफ पहुंचेंगे और एक बड़ा इनाम आपका dream11 में लग सकता है। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आएगा दोस्तों। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, इसको लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो दोस्तों मैं आज के लिए सिर्फ इतना ही मेरे वीडियो में है और मैं अगले वीडियो में आपको मिलता हूं किसी ऐसी इंफॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन के साथ साथ। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक करिए और हमारे चैनल क्रिकेट विद देवलोक को सब्सक्राइब जरूर करिए, ठीक है। और बहुत ध्यान से और बहुत जिम्मेदारी से खेलिए, बहुत ज़्यादा पैसा इसमें अपनी मेहनत का वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, अपनी स्किल्स को चेक करने के लिए आप खेल सकते हैं। दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही और मिलते हैं अगले मैच में, ठीक है। तो तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहे, मस्त रहे। Bye bye, take care.